अगर आप कोटक महिंद्रा बैंक के ग्राहक हैं और आपका Bank Account जो है कोटक महिंद्रा बैंक में है तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं। आज हम आपको बताएंगे कोटक महिंद्रा बैंक के घर बैठे Mobile से क्रेडिट कार्ड कैसे बनाएं बिना कोई क्रेडिट स्कोर और बिना कोई सिविल स्कोर के।
ये क्रेडिट कार्ड आपको कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से फ्री मिलेगा, life time free. Life time free मतलब इसकी कोई Joining Fees नहीं है, ना कोई इसकी Annual Fees है। और जाने जो हमें सालाना फीस जैसे एटीएम की हमें तीन सौ रुपये फ़ीस देनी पड़ती है एक साल के, इसमें कोई एक साल की कोई फ़ीस नहीं लगेगी, ना कोई इसमें रजिस्ट्रेशन चार्ज, ना इसकी कोई Joining Fees. मतलब कुल मिला के ये क्रेडिट कार्ड आपको पूरा फ्री पड़ने वाला है कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से। और साथ ही इसमें कोई इसके हिडन चार्ज भी नहीं है, जैसे कि आप और बैंकों में देखते होंगे Joining Fees और Annual Fees फ्री होती है, लेकिन कुछ हिडन चार्ज निकल आते हैं। इसमें आपको कोई हिडन चार्ज भी नहीं देने होंगे।
और साथ ही कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से इस क्रेडिट कार्ड को लेके एक बहुत अच्छी इच्छुक खबर ये आ रही है कि इसमें आपको कोई आईटीआर, जो इनकम टैक्स का आईटीआर निकालना पड़ता है, हमें अपना इनकम प्रूफ देना पड़ता है या कोई इनकम का डॉक्यूमेंट देना पड़ता है, तो इसमें वो देने की भी ज़रूरत नहीं है। ये विदाउट डॉक्यूमेंट है, विदाउट एनी क्रेडिट स्कोर। और साथ ही इसमें आप
रिवॉर्ड भी मिलने वाला है आपको इसमें, यानी कि आप इसमें कुछ मनी स्पेंड करते हैं, कुछ इससे शॉपिंग वगैरह करेंगे तो रिवॉर्ड के तौर पे आपको मूवी टिकट या कुछ भी आपको रिवॉर्ड इसमें देखने को मिल जाए।
और avail fuel surcharge waiver up to 3500 annually. जी हाँ, इसमें आपको पेट्रोल या कुछ आप डीजल अपनी कार में भरवाते हैं या कुछ भरवाते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड देखने को मिलने वाला है। और बात करें इस क्रेडिट कार्ड को Mobile से बनाने की, तो ये झट से बन जाता है सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। जी हाँ, पाँच मिनट के अंदर पाँच स्टेप में आप विद इन अ फाइव मिनट लगेंगे आपको और फाइव स्टेप लगेंगे इसमें, वो भी आधार और पैन कार्ड डालकर, बिना कोई आईटीआर, बिना कोई इनकम प्रूफ के डॉक्यूमेंट के। इस क्रेडिट कार्ड का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और जब आप डिस्क्रिप्शन ओपन करेंगे, इसके लिंक पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। ये जो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, मैंने इस पर क्लिक कर दिया है और कुछ इस तरह का इंटरफेस आ गया है। सबसे पहले आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। जी हाँ, पैन कार्ड नंबर डालेंगे तो पैन कार्ड आपका नंबर डलती वेरीफाइड हो जाएगा और नाम ऑटोमेटिकली, जो नाम का कॉलम है उसमें ऑटोमेटिकली आ जाएगा। देखिए जिस तरह आ गया है, ठीक है। नंबर डालेंगे मोबाइल नंबर, अगर मोबाइल नंबर नहीं आता है और आता है तो टिक लगा के सबमिट कर देंगे, नहीं तो फिर अपना मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी करेंगे। इसमें दोनों हो सकते हैं, कभी नंबर आपको डालना पड़ेगा, कभी ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा, जिस तरह नाम और जीमेल आईडी ऑटोमेटिकली फिल हो गई थी, ठीक है। तो फिर उसके बाद हम जो है आगे बढ़ेंगे और इस कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से क्रेडिट कार्ड दिखाया जाएगा। और देखिए जो मैं बात कर रहा था शुरू में, जो zero zero joining fees, zero annual fees, सारी चीज़ें आ रही हैं इसमें। या आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो फिर आप गेट योर कार्ड नाउ पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। और ये सब इसमें सब इसके रिवॉर्ड वगैरह जो मैं शुरू में वीडियो में बात कर रहा था, ये सब वो दिखा रहा है इसमें, ठीक है। हमने क्लिक कर दिया है और आप इसको चाहे अलाउ कर दें चाहे ब्लॉक कर दें। अब जो आपका Bank Account का सी आर एन नंबर जो होता है वो डाल के क्लिक करें, डेट ऑफ बर्थ डाल के क्लिक करें, मोबाइल नंबर डाल के क्लिक करें, चाहे जीमेल आईडी डाल के क्लिक करें, कुछ भी डाल के आप क्लिक कर सकते हैं इस सेकंड स्टेप में। लेकिन हम जो है अपना सी आर एन नंबर डाल के क्लिक करें और आप लोग भी अपना सी आर एन नंबर डाल के क्लिक करें। सी आर एन नंबर आपको जो है कोटक की जो ऐप है एट वन वन ऐप, उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। नहीं तो फिर और भी ऑप्शन है, आप और ऑप्शन भी चॉइस कर सकते हैं, डाल सकते हैं। फिर उसके बाद इन दोनों कॉलम पे क्लिक करेंगे और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, आगे बढ़ेंगे अपने थर्ड स्टेप पे। थर्ड स्टेप में जो मोबाइल में आपका जो बैंक में मोबाइल नंबर दर्ज होगा उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के हम जो है सबमिट कर देंगे। और फिर सबमिट के बाद जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आने लगेगा, घूमने लगेगा कुछ इस तरह से। और फिर हम थोड़ा रुकेंगे नंबर डाल के, फिर उसके बाद जो है क्रेडिट कार्ड बन के इस तरह के इस तरह फेस आएगा, ठीक है। हमसे पूछा जाएगा आप कोई कौन सा कार्ड लेंगे, रेगुलर कार्ड लेंगे या फिर एफ डी बैक कार्ड लेंगे। हम जो है रेगुलर कार्ड लेंगे, तो हमें क्या करना है, रेगुलर कार्ड पे क्लिक करेंगे और फिर इस कार्ड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तब हमारा ये आगे बढ़ेगा, ठीक है। जब तक हम कार्ड पे क्लिक नहीं करेंगे ये आगे नहीं बढ़ेगा। और फिर उसके बाद कार्ड पे क्लिक करेंगे तो कार्ड पे जो है एक ब्लू कलर का टिक बना आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही मैंने कार्ड पे क्लिक करा है और ये आ गया ब्लू टिक, और फिर हम प्रोसेस पे आगे बढ़ा देंगे, ठीक है। अब थोड़ा हम रुकेंगे, फिर उसके बाद जो हमारी डिटेल जो होंगी वो ऑटोमेटिकली फिल हो जाएंगी बैंक की तरफ से। जो हमारे बैंक में जो नाम जो होगा वही इसमें ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। तो हमें यहाँ से हमें प्रोसेस कर देना है, ठीक है। उसके बाद हम थोड़ा वेट करेंगे, फिर उसके बाद फिर उसके बाद हमसे पूछा जाएगा डेट ऑफ बर्थ, हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है जो ऑटोमेटिकली देखिए फिल हो गई बैंक की तरफ से। फिर हमें अपना सिलेक्ट ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन जो आप क्या काम करते हैं वो डालना है, आप किस महकमे में हैं, सेल एम्प्लॉय, रिटायर्ड, स्टूडेंट, जो भी आप हों वो आप इसमें क्लिक कर दिए। फिलहाल अभी हम यहाँ पे सैलरी पे क्लिक करेंगे क्योंकि सैलरी का है ये। आप इसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा कंपनी का नेम, जो भी आपकी कंपनी होगी, अपनी प्राइवेट होगी या आप खुद की कंपनी होगी, गवर्नमेंट कंपनी होगी, जो भी हो वो डाल देंगे आप, ठीक है, जो भी होगा। और अगर आप कुछ गलत डालेंगे तो ये आपका आगे नहीं बढ़ेगा, जैसे कि ये अभी आगे नहीं बढ़ लिया है ये, ठीक है।
जो भी आपका हो काम से रखते हो। देखिए हम नीचे कुछ डाल रहे हैं तो ये अपने अभी नीचे इसमें शो हो रहा है, फिर उस पर हमें क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे हमने यहाँ डाल दिया टीचर्स प्राइवेट टीचर, तो प्राइवेट टीचर पे अपने आप क्लिक हो गया। अभी हमने टीचर डाला तो वो नहीं ले रहा, क्योंकि टीचर दो तरह के होते हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट, ठीक है। उसके बाद हम प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। फिर आपके बैंक में जो मदर्स नेम होगा वो दिखाएगा इसमें। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा सिंगल या मैरिड, तो जो भी यहाँ उस पर क्लिक करेंगे। फिर जिस एड्रेस पे आपका ये क्रेडिट कार्ड आएगा वो एड्रेस उसमें दिखाएगा कि इसी एड्रेस पे आना है। अगर आपको थोड़ा इसमें एडिटिंग करनी है तो आप एडिटिंग कर लेंगे। हमें थोड़ा अपना एड्रेस जो है एडिट करना है। अगर आपका सेम आए तो आप इसे, इसे सेम पे करके आगे प्रोसेस कर दीजिए, आपने आगे क्लिक कर दिए, नहीं तो फिर आप चाहें तो एडिटिंग कर सकते हैं एड्रेस में। तो हम यहाँ पे थोड़ा अपना एड्रेस जो है एडिट करने वाले हैं, अपना लैंडमार्क वगैरह और एड्रेस लैंड थ्री वगैरह जो है हम थोड़ा यहाँ पे एडिट करेंगे अपना, और अपना पिन कोड वगैरह, क्योंकि इसी एड्रेस पे जो है हमारा क्रेडिट कार्ड बनकर आने वाला है, ठीक। पूरा एड्रेस होने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और फिर थोड़ा रुकेंगे, इसको पूरा होने देंगे। फिर आप देखिए इसमें आ रहा है please ensure residence address address complete valid kindly, मतलब ये पूछ रहा है, आपको बता रहा है कि ये आपने एड्रेस डाला है सही करा है, क्योंकि हमने एड्रेस जो है एडिट करा है, ठीक है। तो ये हमसे बार बार पूछ रहा है कि ये ऐसी एड्रेस पे आपको मंगवाना है, इसी एड्रेस पे आपका जो क्रेडिट कार्ड आएगा, क्या ये एड्रेस आपका सही है और कुछ एडिटिंग करना है नहीं करना वगैरह वगैरह, ये सब पूछेगा, ठीक है। हम फिर इसको रॉन्ग पे से क्लिक हटा के और नेक्स्ट पे फिर से हम क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। इसमें एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स पूछी जाती है। एम्प्लॉयमेंट जितना भी जो भी आप काम करते हैं या जिस महकमे में होते हैं, जिस डिपार्टमेंट में होते हैं, उसकी पूरी जानकारी, पूरा किस्सा टिस्टा किस्सा टिस्टा सब वगैरह पूछता है, हमें सब डालना होता है, ठीक है। अगर आप किसी ऑफिस में काम करते हैं तो ऑफिस का नाम डालिए, ठीक है। और अगर आप किसी प्राइवेट ऑफिस में काम करते हैं तो प्राइवेट डालिए। फिर इसमें अगला पूछा जाता है डेजिग्नेशंस। डेजिग्नेशन मतलब ये है कि आप उसके बारे में थर्टी वर्ड में यानी थर्टी कैरेक्टर में आपने डिफाइन करिए, बताइए, तीस शब्दों में बताइए आपका वहाँ क्या रोल है, क्या काम करते हैं आप, क्या नहीं करते वगैरह। फिर अगर आपका कोई ऑफिस है, अगर आपको ऑफिस का कोई नंबर है, लैंडलाइन नंबर, तो एसटीडी कोड के साथ आप वो डालेंगे। और फिर अपना जिस ऑफिस में जहाँ भी काम करते हैं, आप लेबर करते हो, कुछ भी वगैरह वगैरह, किसी भी कारखाने में हो, कहीं भी हो, तो आप वहाँ का एड्रेस डालेंगे, ठीक है। जैसे कि हम ये डाल रहे हैं, वहाँ का एड्रेस डालेंगे। अगर वहाँ उस कारखाने का या ऑफिस का या सरकारी ऑफिस का नंबर है वो डालेंगे। ये सब डालने के बाद हम फिर उसके बाद इसको नेक्स्ट पे फिर से क्लिक कर देंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद हम थोड़ा रुकेंगे और फिर उसके बाद जो है हमारा बैंक में जो नाम है ऑटोमेटिकली फिल के फिल होकर आ जाएगा। हमें कहाँ मंगवाना है, रेसिडेंस एड्रेस यानी जहाँ हम रहते हैं वहाँ मंगवाना है। और ये देखिए इसमें पहले से टिक होकर आ रहा है, I want to activate auto debit, यानी कि जो हमारे क्रेडिट कार्ड के चार्ज होंगे वो क्या ऑटोमेटिक हमारे Bank Account से कट के क्रेडिट कार्ड में चले जाए, तो हम इसको क्लिक पे हटा देंगे। अगर आप लगाना चाहते हैं यानी सेवा ये कर, करवाना चाहते हैं तो करवा लीजिएगा, लेकिन हम नहीं चाहते, ठीक है। फिर आप टिक हटाएंगे तो इस पर ऑटोमेटिकली टिक आएंगे, इस पर हम लगे रहने देंगे और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे प्रोसेस पे, ठीक है। फिर हम इस पर थोड़ा रुक जाएंगे और जिस पे टिक लगे हैं, और आप अपने हिसाब से पढ़ के टिक लगा लीजिएगा, जैसे आप चाहें वैसे पढ़ पढ़ के, ठीक है। और हमने अपने हिसाब से टिक लगाए हैं, आप अपने हिसाब से टिक लगाइएगा इसमें पढ़ के, जो आपको सेवा चाहिए, जो आपको सर्विस चाहिए वो लेनी है या नहीं लेनी, ठीक है। और आप ये देख सकते हैं कि हमारा जो है क्रेडिट कार्ड बन के तैयार, हमारे मतलब एप्लीकेशन इसकी रजिस्टर हो गई है और सात से पंद्रह दिन के अंदर ये हमारे घर के एड्रेस पर आ जाएगा क्रेडिट कार्ड, ठीक है। ये एप्लीकेशन नंबर है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, चाहे किसी कॉपी पे लिख के रख लें, और इस एप्लीकेशन से आपका ट्रैक होगा कि आपका क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट हुआ है या अप्रूव हुआ है, अप्रूव हुआ है तो कितने दिन में बनकर आ जाएगा, कहाँ पर है, वगैरह वगैरह।